हेलो दोस्तों, welcome to ZcSSambhal। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज की video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल में आई मोबाइल इंटरनेट iMobile App कैसे चालू कर सकते हैं, जो कि आई सी आई का होता है। तो सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे सर्च करना है आई मोबाइल, iMobile by icici bank। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप इसमें इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, उसे आप इंस्टॉल कर लीजिए। मैंने इसको इंस्टॉल कर रखा है तो मेरे उसमें ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। इसमें आपका जो है, आपके पास आधार कार्ड, सॉरी जो आपका वो है डेबिट कार्ड इसमें, और इसमें बैंक में जो है आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। तो इसमें आपको अलाउ करना है, इसको भी अलाउ करना है, और उसके बाद में ICICI bank ready for you, ready for tomorrow. तो देखते हैं स्टार्ट हो रहा है हमारा ये, और देखिए ये फर्स्ट टाइम इस तरीके से आएगा। तो आप इसको कंटिन्यू कंटिन्यू, ये आपको बता रहा है इसमें क्या क्या फैसिलिटी है, ये दे रहे हैं इस टाइम, और ओके। उसके बाद में कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं इसमें, जैसे सबसे पहला ऑप्शन है let's get started, और insta account, salary account, mine account, ये कुछ इन्होंने टैब बना रखे हैं इस तरीके से। तो हमको जाना है लेट स्टार्ट, और इसमें आपको अगर किसी का रेफरल कोड हो आपके पास तो वो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ इसे आप ऑप्शनल है इसे छोड़ भी सकते हैं। एक्टिवेट पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इसे एक्टिवेट करते हैं तो आपका मोबाइल जो ये है जिसमें आप iMobile App डाउनलोड किए हैं, उसके अंदर आपका वो रजिस्टर्ड नंबर भी होना चाहिए जो कि आपका बैंक में दिया हुआ है। जैसे कि मेरा इस केस में वी का सिम है, वोडा आइडिया का, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। वेरीफाई पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो कुछ समय लेता है, ये लोडिंग हो रहा है, और उसके बाद में ये एक एसएमएस सेंड होगा, उसके बाद ये आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई होगा। तो इसके लिए वेट करना होगा हमें, देखते हैं कितना टाइम लगता है हमें। तब तक के लिए video को पॉज कर देता हूँ। देखिए जो ये चार्ज कटता है इसमें, ये कट चुका है। मैसेज में आपका इसमें जो है एसएमएस के लिए बैलेंस होना चाहिए आपके जो मोबाइल सिम नंबर है इसमें। उसके बाद में देखिए ये कह रहा है I want to use fingerprint with four digit pin, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है उसके साथ में आप फिंगर और फोर डिजिट यूज़ कर सकते हैं। सेकंड वाला जो ऑप्शन है ये वाला, I want to use four digit login pin only, तो इसमें क्या आप अपने चार नंबर सेट कर सकते हैं। और ये I want to use existing internet banking user ID, तो हम फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं, ये हमारे लिए बहुत अच्छा है। और इसके बाद में हम यहाँ पे अपना पिन नंबर सेट करते हैं जो हमें सेट करना है। तो अभी हम पिन नंबर सेट कर लेते हैं। आप भी इसमें जो पिन नंबर आप चाहते हैं वो सेट कर सकते हैं। सेट होने के बाद में आपका ये जो कॉलम है दोनों ग्रीन हो जाएंगे। उसके बाद में हम इसको सबमिट पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आपने सबमिट किया तो ये इसमें मैसेज आ गया है। आप बस एक स्टेप दूर हैं इससे कंप्लीट होने के लिए। तो देखिए ये कह रहा है आप इसको please select your preferred mode of authentication, यानी आपको ये ऑथेंटिकेट करना है कि ये आप ही चालू कर रहे हैं या कोई और चालू कर रहा है। तो उसके लिए आपके पास डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड होना चाहिए। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल में डेबिट कार्ड है, मैं डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पे ही क्लिक रहने देता हूँ। उसको प्रोसेस पे क्लिक करते हैं। देखिए जैसे ही हमने प्रोसेस पे क्लिक किया तो ये कुछ नंबर्स मांग रहा है इसमें, जैसे कि सी नंबर पे कितने नंबर हैं तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, और जी पे कितने नंबर हैं वो अपने डेबिट कार्ड के पीछे आप देखेंगे तो उसमें दिख जाएगा। तो देखिए डेबिट कार्ड के जी पे मेरा इतना है, और इसके बाद में एल, एल पे क्या नंबर पड़ा है। तो देखिए ये मैंने अगर सही डाला होगा तो ये मेरा एक्टिव हो जाएगा, और ऊपर आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर दिखा रहा है लास्ट के टू डिजिट, तो कंफर्म कर लीजिए ये आपका ही नंबर है अकाउंट नंबर। उसके बाद में एक्टिवेट पे क्लिक कर दें। जैसे ही आपने एक्टिवेट किया तो आपसे पूछ रहा है कि आप इसमें जो है फिंगरप्रिंट इनेबल करना चाहते हैं। तो अगर आप इनेबल करना चाहते हैं, आपका मोबाइल डिवाइस जो है फिंगरप्रिंट सेंसर है उसमें, तो आप इनेबल कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको नो थैंक्स कर सकते हैं। तो मैं इसको इनेबल करना चाहता हूँ तो मैं इस पर इनेबल पे क्लिक करता हूँ। तो ये देखिए मैसेज आ चुका है, success congratulation you have successfully enabled fingerprint based authentication, now login secure by using your fingerprint, you can disable it any time by using disable fingerprint option available in this menu. तो आप इसको फिंगरप्रिंट की मदद से इसे लॉगिन कर सकते हैं अपने ऐप को। चलिए हम लॉगिन करके देखते हैं। तो देखिए अभी हमारा जो है लॉग आउट हो चुका है, और देखिए इस तरीके से इसका इंटरफेस कुछ आ चुका है, और हम इसमें फिंगर टच किया है हमने इस पर, और ये फर्स्ट टाइम लॉगिन हो चुका है। तो आपको इसमें कुछ बता रहा है ये, जैसे generate debit card pin few click, ये इस तरीके से आपको गाइडलाइन दे रहा है कि आपने इसमें क्या क्या कर सकते हैं। तो इसके बाद में आपको अगर देखना है तो वन बाई वन आप देख सकते हैं इसमें। तो देखिए इस तरीके से ये जो हमारा मोबाइल ऐप है लॉगिन हो चुका है। आप भी इस तरीके से एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ आपको लेफ़्ट साइड में पासबुक वगैरह दिखाएगा, और भी जो भी आपके ऑप्शंस हैं वो उसमें एक एक करके आप चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा दोस्तों? वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक Share Comments और मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि मैं ऐसी वीडियो लाता रहूँ आपके लिए। Thank you for watching.